तो गाइस अगर आप भी Minecraft Pocket Edition खिलते हो तो आपको पता ही होगा कि Minecraft Pocket Edition में बहुत सारी चीज़े मिसिंग है Compared to Java Edition पुछा किसीने तो इसलिए आज हम MCPay में Top 5 Add-ons को Add करेंगे जिससे हमारे Survival Gameplay बहुत जादा Easy हो जाएगा एंड हां इने डन से आपकी achievement भी आफ नहीं होगी एंड जो लास्ट बाद एड़ान है वो Minecraft के यूटूबर हो के लिए बहुत ज्यादा useful है पुछा किसीने तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो पसंदा है तुछ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर देना तुछ चलिए बढ़ते हैं अपने फर्स्ट एड़ान की तरफ को तो गैसे आपने Minecraft खिलते खिलते एक बार तो नोटिस करी होगी कि इस गेम की ग्राफिक्स ज्यादा अच्छे नहीं है इसलिए मैंने यूज किया है एलेक्स कलरफुल सेडल एंड इस सेडल को लगाने के बाद हमारा गेम ऐसे से ऐसा हो जाता है एंड इस सेडल के अंदर हम को ट्रांस्पेरेंट वाटर भी मिल जाता है एंड शुबर केन का कलर तो एक्दम चेंज ही हो गया है और यहां पर नेरर पोटर के तो टेक्शर ही चेंज हो गया है और इसका ही तो एक्दम मस्त मिल जाता है तो अगर आपका भी Minecraft में कुछ चीज क्राफ्ट करते करते पूर क्राफ्टिंग एड़ और एंड इस एड़ ऑन की मतबसे आप किसी भी चीज को क्राफ्ट कर सकते हो बन किलिक में तो गयाई सब्सक्राइब आप भी ट्रेडर हो मतलब गया आप भी बिलेजर को बिना मैक्स करने उनकी फुल ट्रेट चेक करना चांते हो तो एक यह यह नही ज्यादा हेल्प होती है ट्रेडिंग करने पर और यह आप किसी की भी ट्रेट चेक कर सकते हो बिल्कुल मैक्स लेवल दख तो क्या आप भी वाइनक्राफ्ट में हंडेट दे की सर्पाइवल बीडियो बनाते हो और यह तो दोती खोल रहा है कि तो इसलिए मैंने एड़ किय जेमने प्यारी सी सि शिफ्ट को मारना पड़ रहा है तो लॉनलाइट बेड बन चुका है तो अभी मेरे को यहाँ पर रात करनी पढ़ेगी तो कि यहाँ तो रात होते ही आपको यहाँ पर डारेक्ट जाके सो जाना है एंड उसके बाद अगर आप next day उठोगे तो आपका एक day count हो जाएगा तो अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो अपको आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को like कर देना और चैनल को भी subscribe कर देना तो जिस जिस ने यहां तक वीडियो देखिए तो उसको एक gift तो मिलना ही चाहिए तो इसलिए मैंने यूज़ किया है यहाँ पे replay mode एंड इस mode की मतद से आप अपने Minecraft Pocket Edition में replay ले सकते हो वो भी एकडम जाबा की तरह बट इसमें थोड़ा इसी जुगार करनी पड़ती है और हाँ इसको आप survival world में भी नहीं लगा सकते हैं इसको लगाने के लिए आपको full experiment को on करना पड़ता है इसलिए आप अपने survival world का एक copy world बना के उसमें आपको इसको use करना है और हाँ इन सारे add-on की link आपको comment box में मिल जाएगी अगर आपको इस बाले add-on को download करने में अगर कोई भी दिक्कत आती हो तो आप मेरे को simply से एक comment कर देना मैं उसका भी solution ला दूँगा और हाँ मैं इस बाले replay mode की full video लेकर आऊँगा इसलिए चैनल को subscribe कर देना आज मैं इस बाले replay mode को नहीं बताऊँगा मतलब guys मैं इस बाले mode की full video लेकर आने वाला हूँ क्योंकि view चाहिए मेरे को अगर आपको अभी भी जानना है कि इस बाले replay mode से कैसा output निकल के आता है तो आप left बाले video पर click करो और आप देख लो कि कैसा इससे output निकल के आता है और हम मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए good bye